हेलो दोस्तों, वी केयर फार्मेसी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करने वाले हैं becosules syrup के बारे में। दोस्तों, becosules syrup जिसको फाइजर कंपनी द्वारा बनाया गया है, 120 एम एल की इसकी पैकिंग है और एमआरपी की बात करें तो तीस रुपये पचास पैसे इसकी एमआरपी है। दोस्तों, फाइजर कंपनी द्वारा इस प्रोडक्ट को बनाया जाता है और इसके अंदर b-complex और vitamin C डाला गया है। तो b-complex में thiamine, riboflavin, pyridoxine, niacinamide और डीपेंथोल इसके अंदर डाले गए हैं और इसके अंदर एस्कॉर्बिक एसिड जो कि vitamin C है। इस वीडियो में हम जानेंगे इसके क्या-क्या यूजेस हैं, क्या-क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, किन केसेस में इसको नहीं लेना है और कितनी मात्रा इसकी दी जाती है डॉक्टर द्वारा। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को दबा लें ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में। दोस्तों, इसके अंदर है विटामिन b-complex जो कि हमारी नर्व फंक्शनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। इसका सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है प्रोटीन बाइंडिंग के लिए। आपकी बॉडी में प्रोटीन बाइंड करने के लिए विटामिन b-complex का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नर्व फंक्शनिंग के लिए इसका होना बहुत ज़रूरी है। स्किन डैमेज को बचाने के लिए या मिनिमाइज़ करने के लिए b-complex का होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ये हमारी रेड ब्लड सेल्स की मेटाबॉलिज्म के लिए को सपोर्ट करता है और उसको मैक्सिमाइज़ करता है। ये इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। इसी तरह vitamin C जो कि एक एंटीऑक्सीडेंट है और इम्यूनिटी बूस्टर है, वो भी ऐसे वर्क करता है। तो ये जो प्रोडक्ट है इसको ज़्यादातर उस केसेस में दिया जाता है जब बंदे की या किसी पेशेंट की इम्यूनिटी वीक हो तो डॉक्टर और दवाइयों के साथ इस दवाई का साथ में उपयोग करने की सलाह देते हैं। या बॉडी में ज़्यादा हीट बन रही है उस केसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है और बहुत सारे केसेस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये एक तरह से multivitamin की तरह काम करता है क्योंकि इसके अंदर दो विटामिन डाले गए हैं। अब बात करते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं। दोस्तों, मेजरली इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि ये एज ए multivitamin काम करता है और ज़्यादातर किसी भी बीमारी में डॉक्टर multivitamin और मल्टी मिनरल देने की सलाह देते हैं या प्रिस्क्राइब करते हैं, तो इसीलिए इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही कम होते हैं, तो आप इसे बेफिक्र यूज़ कर सकते हैं। लेकिन vitamin b-complex लेने के बाद आपका जो यूरिन है वो येलोइश हो जाता है, जो कि कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। b-complex लेने की वजह से ऐसा हो सकता है। लेकिन ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में vitamin C भी नहीं लेना चाहिए और ना ही कोई भी एक्सेस दवाई किसी भी ज़्यादा मात्रा में लेनी चाहिए। तो अब बात करते हैं इसकी वार्निंग्स के और किन केसेस में इसको नहीं लेना। अगर दोस्तों आप एलर्जेंस हैं कोई किसी विटामिन के, विटामिन बी जिस तरह niacin की मात्रा ज़्यादा लेने से बॉडी में रेडनेस आ जाती है, अगर आपको इस तरह की कोई एलर्जी है नाइसिनामाइड लेने से तो आप अपने डॉक्टर को पहले बता दें और becosules syrup का इस्तेमाल कम करें या बिल्कुल ना करें। अब बात करते हैं किन केसेस में, किन कंसर्न में कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन इसके बारे में पूछे जाते हैं कि इसको ड्राइविंग करते समय लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, ऐसी कोई अभी तक स्टडी नहीं आई कि ड्राइविंग के दौरान ये आपको किसी भी तरह का सीडेशन कोज करता है, तो आप इसे बेफिक्र ले सकते हैं। मशीनरी वर्क में भी आप इसे बेफिक्र ले सकते हैं।
ना ही यह हैबिट फॉर्मिंग ड्रग है। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान इसका उपयोग नहीं किया जाता। तो अगर आपको ब्रेस्ट फीडिंग या प्रेगनेंसी के दौरान इस दवाई को लेना है तो अपने डॉक्टर की सलाह से ही लें। तो दोस्तों, ये था Becosules syrup के बारे में मेरा रिव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में बताएं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में लगे बेल आइकन को दबा दें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।